Hello and welcome back to my channel Cookified with Rani में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी til ke ladoo की रेसिपी। तो आइए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। til ke ladoo बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए सफ़ेद तिल, और ये तिल ना साफ़ हैं, क्योंकि क्या होता है ना, कभी-कभी मार्केट में जो तिल मिलते हैं ना वो साफ़ नहीं होते हैं। तो एक बार ना आप इसको ज़रूर देख लें, और जब आप मार्केट से तिल को लेकर आओ तो एक बार ना चेक कर लेना, क्योंकि ना तिल भी सीले से होते हैं। वैसे तो हमें इन्हें भूनना है, लेकिन फिर भी एक बार आप इसे चेक कर लीजिए। कढ़ाई के अंदर मैंने सारे तिल डाल दिए हैं, अब इसे भून लेते हैं। तिल को ना हमें लगातार चलाते ही रहना है, इसको छोड़ना नहीं है। और तिल को ना हल्का लाइट ब्राउन होने देंगे। अगर आप इसे थोड़ा सा डार्क ब्राउन भी चाहते हैं ना तो आप वो भी कर सकते हैं। तिल को मैं कम आंच पर ही भूनूंगी। अगर आपने गैस तेज़ कर दी और तब इसे भून रहे हैं ना तो तिल जल जाएंगे और जो तिल का स्वाद है ना वो भी कड़वा हो जाएगा। इस तरह तिल को भूनने से ना तिल का कच्चापन निकल जाएगा और laddoo ना और भी ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। देखिए तिल में ना कलर आना शुरू हो चुका है। इसको ना हमें ऐसे ही चलाते रहना है, क्योंकि अगर आपने इसको चलाना छोड़ दिया ना तो ये जलना भी शुरू हो जाएगा। जब भी आप तिल को भूनोगे ना तो पतले तले की कढ़ाई में मत भूनना। पतले तले की कढ़ाई में पता है क्या होगा, कढ़ाई जल्दी गर्म हो जाएगी और जो तिल है ना उसका कच्चापन अच्छे से नहीं निकल पाएगा और उसमें कलर आना शुरू हो जाएगा। इसलिए आप जब भी भूने ना तो मोटे तले की कढ़ाई में ही भूने। ये देखिए तिल भी फूलना ना शुरू हो चुके हैं। बस तिल को मैं यहीं तक भूनूंगी। गैस को मैंने कर दिया है बंद। अब तिल को ठंडा हो जाने देते हैं। इस कढ़ाई के अंदर हमने तिल को भूना था, उसी कढ़ाई के अंदर हम Mava बनाएंगे। Mava हम बना रहे हैं घर पर ही, वो भी मिल्क पाउडर से। तो कढ़ाई के अंदर मैं डालूंगी एक गिलास दूध। अब डाल देंगे मिल्क पाउडर, और मिल्क पाउडर मैं इसके अंदर डालूंगी ढाई कटोरी। तो ये हो गई दो कटोरी और ये हो गई आधी कटोरी। मिल्क पाउडर डालने के बाद ना हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप मिल्क पाउडर से khoya नहीं बनाना चाहते तो आप मार्केट से khoya भी लेके आ सकते हैं, या फिर एक किलो दूध को आप उबालते रहिए उबालते रहिए, वो अपने आप ही khoya बन जाएगा। आप उससे भी khoya बना सकते हैं। जैसा भी आपको Mava बनाना पसंद है आप वैसा बना सकते हैं। मेरे पास ना मिल्क पाउडर रखा हुआ था, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आज हम til ke ladoo बना लेते हैं। और मैं आपको बता दूं, जो मिल्क पाउडर मैंने यूज़ किया है ना वो है एवरीडे का। कि ना मेरे पास कमेंट आते हैं, जो चीज़ें मैं यूज़ करती हूँ वो मैं आपको बताऊँ। और इसके अंदर ना मैंने चीनी अभी नहीं डाली है, चीनी मैं डालूंगी बाद में। अगर आप इसके अंदर चीनी अभी डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। और ये देखिए khoya बनकर तैयार हो चुका है। khoye को भी ना हम हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे, क्योंकि ये अभी बहुत गर्म है। आपने चीनी khoye के अंदर अभी गरम गरम में ही डाल दी ना तो khoya पतला हो जाएगा, इसलिए khoye को ना हम हल्का सा ठंडा हो जाने देते हैं। तब तक हम तिल को पीस लेते हैं। तो तिल भी ठंडे हो चुके हैं। मैंने लिया है यहाँ पर मिक्सर का जार। अब सभी तिल को ना हम इसके अंदर डाल देंगे और जार का ढक्कन बंद करके हम इसे पीस लेंगे। जब हम मिक्सी को चलाएंगे ना तो सिर्फ कुछ सेकंड के लिए ही हमें इसको चलाना है, क्योंकि तिल का कच्चापन निकल चुका है और वो अच्छे से भुन चुके हैं। तिल जल्दी पीस जाएंगे, इसीलिए ना आप इसे कुछ सेकंड के लिए ही चलाएं। जैसा आप देख रहे होंगे इसके अंदर ना कुछ तिल पिसे हुए हैं और कुछ तिल नहीं पिसे हुए हैं। ये ऐसे ही चाहिए।
अगर आप और पीसना चाहते हैं तो आप और भी पीस सकते हैं। खोया भी ठंडा हो चुका है तो अब चम्मच से ना हम खोए को इस तरह से अलग अलग कर देंगे और अब इसके अंदर डाल देंगे पिसे हुए तिल। थोड़े से पिसे हुए तिल को ना मैं बचा लूँगी, बाद में जब हम लड्डुओं को बनाएँगे ना तो उसके ऊपर कोट करने के लिए। अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी भूरा। इसके अंदर यूज़ कर रही हूँ भूरा, आप ना इसके अंदर पिसी हुई चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। अब डालेंगे इलायची का पाउडर। सभी चीज़ों को हमने इसके अंदर डाल दिया है, अब इसे गूंद लेंगे। सबसे ज़्यादा til ke ladoo आपको पता है कब मिलेंगे? Makar sankranti के त्यौहार पर। और दूसरा, जब सर्दियाँ आती हैं तो बहुत से लोगों को ना सर्दियों में til ke ladoo खाना बहुत पसंद है, तब वो उसे बनाते हैं और खाते हैं। ये til ke ladoo बनाना ना बहुत आसान है। अभी ना तो सर्दियाँ हैं और ना ही Makar sankranti, तो आपका जब मन चाहे ना तब आप इसको बनाकर खा सकते हैं। तो डो भी अच्छे से तैयार हो चुका है, लड्डू बनाना शुरू करते हैं। जो तिल को हमने पीसा था ना उसको मैंने एक कटोरी में अलग निकाल के रख लिया है। अब डो में से लड्डू के साइज़ की हम लोई तोड़ लेंगे और इस तरह से हम इसे गोल कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा गोल लड्डू बनकर तैयार हो चुका है। अब इसे ना सूखे तिल के अंदर हम इस तरह से कोट कर लेंगे और ये देखिए ये भी कितने अच्छे से कोट हो चुका है। इसी तरह से हम बाकी के लड्डुओं को भी बना लेंगे और लड्डू ना आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े कर सकते हैं। til ke ladoo बनाने के लिए ना आपको ना तो कंडेंस मिल्क की ज़रूरत है, ना गुड़ की और ना ही क्रीम की, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है। इस til ke ladoo को ना आप बहुत आसानी से घर पर ही बना सकते हैं। ये लड्डू ना मिनटों में बनकर तैयार हो जाते हैं, कोई मेहनत वाला काम भी नहीं है। और til ke ladoo ना सभी को बहुत पसंद आते हैं और खाने में भी ना ये बहुत स्वादिष्ट होते हैं, बहुत हेल्दी भी रहते हैं। ये til ke ladoo ना जल्दी ख़राब भी नहीं होते हैं, तो आप जितना चाहें उतना इसको बना सकते हैं और एक कंटेनर में भरकर इसको रख सकते हैं और जब भी आपका मन करे ना तब आप इसको निकाल के खा सकते हैं। है ना कितनी इजी और सिंपल रेसिपी। तो ये लीजिए सारे til ke ladoo बनकर तैयार हो चुके हैं। मैं ना आपको पास से भी दिखाती हूँ और ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ना, और ये खाने में भी बहुत टेस्टी हैं। तो देर किस बात की है, आप भी इन til ke ladoo को ज़रूर ट्राई करना और जब आप इसे ट्राई करोगे ना तो उसकी फ़ोटो मेरे साथ तो ज़रूर शेयर करना मेरे इंस्टाग्राम पर, आप मुझे वहाँ पे फॉलो भी कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अब मैं आपको मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, मुझे ऐसे ही प्यार करते रहिए। Take care, bye bye.